Hello students, welcome to my YouTube channel. आज की डेट है 15 मार्च और 15 मार्च के the Hindu newspaper को हम लोग आज एनालाइज कर रहे हैं। सो देखो, आज के हिंदू न्यूज़पेपर को एनालाइज करें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि आप हमसे इन तीन मीडियम्स के थ्रू कनेक्ट कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल पे आपको इस लेक्चर की पीडीएफ मिल जाएगी थोड़ी ही देर के बाद, मतलब जब ये लेक्चर पब्लिश होगा उसके थोड़ी देर के बाद आपको इसकी पीडीएफ इस टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। इसके साथ आपकी जो भी क्वेरीज हो रिगार्डिंग यूपीएससी वो आप मुझसे पूछ सकते हैं on this mail ID as well as on this Twitter ID also. Okay, so आगे बात करते हैं। देखो, प्रीलिम्स सिर्फ 82 डेज दूर है, इसीलिए अपनी तैयारी उस हिसाब से रखो। रोज़ रोज़ याद दिलाना इसीलिए ज़रूरी होता है सो that आप ढीले ना पड़ो। ऑलराइट, आगे बात करते हैं। देखो, GS1 में we have nothing for today. GS2 में हम देखेंगे इंटरनेशनल रिलेशंस में से fragmenting world order. So this is a very important editorial regarding international relations और ये आपको मेंस में काफ़ी काम आएगा, ठीक है। मेंस में this is going to help you a lot. इसमें बहुत सारे फॉर्डर पॉइंट्स आपको मिलेंगे। गवर्नेंस में हम देखेंगे vaccine for 12 to 14 age group के बारे में। इसके बाद हम देखेंगे MMR declining, तो मदर मॉर्टेलिटी रेट जो है वो डिक्लाइन कर रहा है, उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेज हैं, किस तरह से डिक्लाइन कर रहा है, ये सब देखेंगे। GS3 में हम देखेंगे एनवायरनमेंट में अफॉरेस्टेशन प्लान के बारे में। इकोनॉमी में हम देखेंगे रिटेल इन्फ्लेशन के बारे में एंड सिक्योरिटी में हम देखेंगे मैन पैड के बारे में। GS4 में we have nothing for today. So आज के दो क्वेश्चन आपके पास ये दो हैं, ठीक है, एनवायरनमेंट से रिलेटेड ये क्वेश्चन हैं and I am expecting their answers from you all in the comment section. Okay, और दूसरी चीज़ ये कि जो कल हमने क्वेश्चंस पूछे थे उसका आंसर मैं आपको in the end of this session दूंगी, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे ये मेंशन नहीं है 1 2 3, ठीक है, ये इनका नंबर मेंशन नहीं थे तो उसको आप देख लेना। चलो, पहला हमारा आज का आर्टिकल है Covid jab for 12 to 14 group from tomorrow. तो यहाँ पे कोविड की वैक्सीन जो है वो 12 to 14 year age group को भी अब लगना शुरू होने वाली है 16 मार्च से, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सी वैक्सीन लगने वाली है इनको? इनको लगने वाली है एक वैक्सीन जिसका नाम है कॉर्बेवैक्स, ठीक है। कॉर्बेवैक्स वैक्सीन इनको लगेगी। ये Corbevax is an indigenous vaccine, ठीक है, ये इंडिजीनियस वैक्सीन है, मतलब कि इंडिया में बनाई गई वैक्सीन है और इसको डेवलप किसने किया है? बायोलॉजिकल ई लिमिटेड हैदराबाद, ठीक है। तो एक कंपनी है बायोलॉजिकल ई लिमिटेड हैदराबाद की, ये कंपनी ने डेवलप किया है कॉर्बेवैक्स को और ये वैक्सीन लगाई जाएगी 12 to 14 year age group वाले बच्चों को, ठीक है। अब यहाँ पे जो those above 14 years have already been administered, तो 14 ईयर्स से ऊपर वाले जितने भी बच्चे थे उनको तो लगना वैसे भी शुरू हो चुकी थी, अभी 12 to 14 years को हम यहाँ पे केटर कर रहे हैं इसमें, ठीक है। अब देखो, कॉर्बेवैक्स के बारे में कुछ जाने उससे पहले थोड़ी सी चीज़ें मैं आपको बता देती हूँ।
जो मेडिकल फ्रेटर्निटी है उनके अलग अलग मत हैं इसको लेकर, अलग अलग थिंकिंग है। कुछ को लगता है कि children are not that much affected with Covid, इसीलिए इनको इतनी वैक्सीन लगाना लॉजिकलेस है। लेकिन कुछ को लगता है कि जो थर्ड वेव आई थी जिसमें ओमिक्रॉन आया था, ठीक है, इसने काफ़ी सारे बच्चों को भी इन्फेक्ट किया था, इसीलिए अगर बच्चों को भी ये वैक्सीन लग जाती है तो that would be of very much help आगे अगर कोविड की कोई वेव आती है तो उसको काउंटर करने में, ठीक है। दूसरी चीज़ ये भी है कि देखो यहाँ पे बूस्टर डोसेस की भी एक बात की हुई है। वैसे जो बूस्टर डोसेस आए थे वो लग रहे थे किसको, जो फ्रंटलाइन वर्कर्स थे, ठीक है, फ्रंटलाइन वर्कर्स को लग रहे थे, और साथ में 60+ एज ग्रुप के वो लोग जिनके पास कोमॉर्बिडिटीज़ हैं, ठीक है, यानी कि जो पहले से किसी गंभीर बीमारी से जूझ रहे हैं और 60+ एज के हैं, उनको ये बूस्टर डोसेस लग रहे थे। अब ये कहा गया है कि ये बूस्टर डोसेस 60+ वालों को लग सकते हैं, चाहे किसी को कोमॉर्बिडिटी नहीं हो, कोई गंभीर बीमारी नहीं हो, तब भी आप इनको लगवा सकते हो, ठीक है। तो ये वॉलंटरी है, अगर आप लगवाना चाहो 60+ एज वालों को तो लगवा सकते हो, बाकी 12 to 14 year age group के लिए भी ये खुल गया है। ये जो कॉर्बेवैक्स वाली जो वैक्सीन है वो यहाँ पे अब इनको भी लगाई जाएगी। ओके, तो ये देखो कॉर्बेवैक्स जो है, ये कॉर्बेवैक्स क्या है, ये इंडिजीनियस वैक्सीन है जैसे कि मैंने आपको बताया। ओके, और ये जो है ये आप देख पाओगे कि ये एक ऐसी तरह की वैक्सीन है जिसमें कि रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन सब यूनिट वैक्सीन है, ठीक है, रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन सब यूनिट वैक्सीन है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि देखो जब आपने पढ़ा होगा कोविड के बारे में, SARS-CoV-2 जो वायरस था उसके बारे में हमने पढ़ा था कि ये इस तरह से, आपने देखा होगा इसकी पिक्चर्स है ना, ये इस तरह से यहाँ पे ऊपर स्पाइक्स है, ऐसी स्पाइक्स होती हैं, ठीक है, मतलब ऐसी ऐसी ये जो है स्पाइक्स होती हैं, ये जो है स्पाइक प्रोटीन होता है, जो इसके बाहर ये सरफेस पे ये जो ये स्पाइक्स दिख रही है ना, ये स्पाइक प्रोटीन होता है। तो ये स्पाइक प्रोटीन को अलग कर कर, ठीक है, इस स्पाइक प्रोटीन को इंजेक्ट किया जाएगा ह्यूमंस में, ठीक है, और इस स्पाइक प्रोटीन के थ्रू ये वैक्सीन बनाई गई है कोर्बेवैक्स। तो यानी कि हम ह्यूमंस में SARS-CoV-2, ये जो SARS-CoV-2 virus है, ठीक है, SARS-CoV-2 virus का ये स्पाइक प्रोटीन हम इंजेक्ट करने वाले हैं ह्यूमंस में। सिर्फ प्रोटीन को इंजेक्ट करेंगे, ये जो एक्चुअल वायरस है इसको हम इंजेक्ट नहीं करेंगे, ठीक है। तो ये एक खासियत है इस वैक्सीन की, कॉर्बेवैक्स की, कि इसमें स्पाइक प्रोटीन जो है SARS-CoV-2 का वो इंजेक्ट किया जाएगा under this vaccine into the humans. और ये क्या करेगा, यहाँ पे एक इम्यूनिटी जनरेट करेगा ये ह्यूमंस के अंदर, और यहाँ पे अगर वायरस अटैक करता है तो ये एक इम्यून रिस्पॉन्स दे पाएगा in accordance with the vaccine. Okay, तो यहाँ पे ये चीज है। ऑलराइट, तो ये छोटा सा आर्टिकल था, आगे बात करते हैं। Retail inflation climbs to 6.07%। तो देखो यहाँ पे जो रिटेल इन्फ्लेशन है 6.07% हो गया है। अब देखो ये जो 6.07% है ये हमारे जो दायरा है उससे आगे निकल रहा है। ये दायरा की क्या बात कर रही हूँ मैं, देखो आरबीआई जो है, हमारा जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, उसकी एक मॉनेटरी पॉलिसी चलती है, ठीक है, मॉनेटरी पॉलिसी, जिसके अंतर्गत हम ये मॉनेटरी पॉलिसी का बेसिक एम क्या है, इसका एम है टू कंट्रोल the inflation, ठीक है, controlling inflation is the aim of this monetary policy. Okay, अभी इसको कंट्रोल करने के लिए ये पॉलिसी तो है और इसी के लिए इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए एक मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी भी है, ठीक है। तो इसके बारे में हम ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगी मैं, मॉनेटरी पॉलिसी आपको पता होना चाहिए। इसका एम क्या है, कंट्रोलिंग इन्फ्लेशन। और मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी एक बनाई गई है जो इस मॉनेटरी पॉलिसी को यहाँ पे इम्प्लीमेंट कराएगी। ये कमेटी जो है 6 मेंबर्स की कमेटी है, इसमें से 3 मेंबर्स जो होंगे ये ऑफिशियल रहेंगे आरबीआई की साइड से और 3 मेंबर्स गवर्नमेंट की साइड से नॉमिनेटेड रहेंगे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ये जो मॉनेटरी पॉलिसी है इसमें जो हमने एम रखा है इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने का, इसमें हमने अपने लिए एक टारगेट सेट किया है। ये टारगेट क्या है, ये टारगेट है कि हम 4% प्लस माइनस 2% ये हमारा टारगेट है इन्फ्लेशन का, यानी कि हम 2% से 6% तक ही इन्फ्लेशन को रखेंगे। ये हमारा टारगेट है किसका, हमारा जो मॉनेटरी पॉलिसी है उसका। नाउ अब देखो यहाँ पे जो रिटेल इन्फ्लेशन है हमारा इस महीने का गया है 6.7%, यानी कि हमने 6% वाला जो हमारा रेंज था उसको ब्रीच कर दिया है, है ना। और ये 8 महीने का सबसे ज़्यादा इन्फ्लेशन रेट है जो रिटेल इन्फ्लेशन पे हमने देखा है। तो पहले थोड़ा बहुत हम रिटेल इन्फ्लेशन के बारे में जानते हैं, फिर हम वापस आएंगे आर्टिकल के ऊपर। ओके, तो देखो ये कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स जो हमारा रिटेल इन्फ्लेशन होता है ना, रिटेल इन्फ्लेशन को हम यहाँ पे मेजर करते हैं using a term which is known as consumer price index. इसी के अपोजिट एक होता है होलसेल प्राइस इंडेक्स, जिससे हम होलसेल इन्फ्लेशन को यहाँ पे मेजर करते हैं। लेकिन रिटेल इन्फ्लेशन को हम कैसे करते हैं, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के थ्रू। अब रिटेल और होलसेल में I hope आपको डिफरेंस पता है। रिटेल मतलब क्या होता है कि आप किसी दुकान पे गए, आपने बोला एक पार्ले जी का मुझे यहाँ पे पैकेट दे दो, ठीक है, और उसी की जगह आप एक बड़े से गोडाउन में गए, उसने आपने उनको बोला कि मुझे 10 कार्टन दे दो यहाँ पे पार्ले जी के बिस्किट के। तो यहाँ पे ये जो 10 कार्टन आपने एक साथ मांगे फर्दर बेचने के लिए रिटेल शॉप्स पे, तो इसको हम कहेंगे होलसेल परचेजिंग। ओके, और जब आप सिर्फ एक बिस्किट खरीदने गए एक किसी रिटेल शॉप पे, तो उसको हम बोलेंगे यहाँ पे रिटेल परचेजिंग। ओके, तो उसी के हिसाब से यहाँ पे इन्फ्लेशन भी है। रिटेल इन्फ्लेशन का मतलब होता है कि जो डायरेक्टली कंज्यूमर को अफेक्ट कर रहा है वो इन्फ्लेशन की यहाँ पे बात कर रहे हैं, ठीक है। तो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के थ्रू हम इसको मेजर करते हैं और इसको मेजर करते टाइम हम क्या क्या चीज़ें देखते हैं तो ये भी देख लेते हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पे ये कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स उस इन्फ्लेशन को दिखाता है जिसमें कि जो प्राइजेस चेंज हो रहे हैं they are from the perspective of a retail buyer. तो अगर आप एक रिटेल बायर हो, जैसे आप पार्ले जी खरीदने गए, आज खरीदने गए 5 रुपए का है, कल खरीदने गए 6 रुपए का हो गया, तो ये जो इन्फ्लेशन 1 रुपए का आपने देखा ना, ये यहाँ पे है क्या, रिटेल इन्फ्लेशन या फिर कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स इस 1 रुपए के इन्फ्लेशन को मेजर करेगा, ठीक है।
उसके अलावा ये रिलीज होता है via national statistic office. Okay, और यहाँ पे जो CPI है ये कैलकुलेट करता है difference in the price of commodities and services. तो कमोडिटी के साथ साथ सर्विसेज को भी ये, इसमें भी जो इन्फ्लेशन होता है उसको ये मेजर करने का काम करता है। तो फूड हो गया, मेडिकल केयर हो गई, एजुकेशन, इलेक्ट्रॉनिक्स, इन सभी को यहाँ पे इनका जो भी इन्फ्लेशन है उसको ये मेजर करता है। अब ये ध्यान देना कि ये सारी जो कमोडिटीज़ और सर्विसेज हैं ये डायरेक्टली जो कंज्यूमर है हमारे इंडिया के उनको इम्पैक्ट करता है, उनको इफेक्ट करता है, ठीक है। अब ये जो CPI है इसमें कई सारे ग्रुप्स हैं, सब ग्रुप्स हैं, जैसे 5 सब ग्रुप्स हैं। ओके, अब इसमें अच्छा 5 तरीके से CPI यहाँ पे मेजर होता है, लेकिन इसमें जो चीज़ें मेजर होती है उसमें देखो फूड भी आता है, बेवरेजेस आते हैं, fuel, light, housing, clothing, bedding, footwear, ये सारे जो है सब ग्रुप्स हैं इसमें, ठीक है। अब जो 5 तरीकों से इसको हम मेजर करते हैं उसको देख लेते हैं। तो 5 तरीके से कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स यहाँ पे मेजर किया जाता है। 3 तो जो है वर्किंग क्लास स्पेसिफिक है, यानी कि वर्किंग क्लास के हिसाब से इसको मेजर किया जाता है। जैसे कि एक है CPI for industrial worker, CPI for agricultural labour and CPI for rural labourers. तो ये तीनों जो है वर्किंग क्लास के ऊपर डिपेंडेंट है। पर्टिकुलर वर्किंग क्लासेस के लिए कितना क्या इन्फ्लेशन चल रहा है वो यहाँ पे मेजर होता है, ठीक है। तो 3 इंडेक्सेस जो है ये तीनों ये लेबर ब्यूरो के थ्रू यहाँ पे ये कंपाइल किए जाते हैं, ठीक है। वैसे देखो जब हम बात करते हैं CPI की, ठीक है, जब हम CPI की बात करते हैं तो CPI combined की हम बात कर रहे होते हैं, यानी कि जितने भी इंडेक्सेस हैं CPI के अंतर्गत उन सबको कंबाइन करके NSO यानी कि नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिसर जो है ये इसको पब्लिश करते हैं। लेकिन अलग अलग की बात करें तो जो ये 3 हैं इनको कंपाइल करने का काम करता है लेबर ब्यूरो, जो कि ministry of labour and employment में आता है। इसमें जो एग्रीकल्चरल लेबर और रूरल लेबरर है, इन दोनों के लिए जो यहाँ पे इन्फ्लेशन CPI जो फिक्स किया जाता है वो कैसे होता है, using the minimum wages of agricultural labourers and rural unskilled employees. तो इनकी मिनिमम वेजेस के बेसिस पे ये CPI decide होता है। वैसे इंडस्ट्रियल वर्कर्स जो है उनके इस इन्फ्लेशन को यहाँ पे मेजर करने के लिए उनके डियरनेस अलाउंस को यहाँ पे चेक किया जाता है कि क्या यहाँ पे डियरनेस अलाउंस कैसा चल रहा है, क्या मिनिमम वेजेस है, ये सब चीज़ें यहाँ पे देखी जाती है, ठीक है। आगे बात करते हैं जो दूसरे दो और हैं, जैसे 5 मैंने बताया ना, 5 टाइप्स हैं, 3 तो हमने देख लिए, बाकी 2 कौन से हैं, अर्बन और रूरल, CPI urban, CPI rural. तो ये दोनों CPI urban और CPI rural जो है इसको नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस जो है ये यहाँ पे इसको कंपाइल करता है, ठीक है। और नेशनल स्टैटिस्टिक ऑफिस किसके अंतर्गत आते हैं, ministry of statistics and programme implementation. So when we talk of CPI, when we talk of CPI combined and CPI combined में CPI urban as well as CPI rural, ये दोनों चीजें आती है, ठीक है। मतलब हम कंबाइंड इफेक्ट देखते हैं इन्फ्लेशन का। ओके, तो ये तो हमारे बेसिक्स थे रिगार्डिंग CPI यानी कि कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। अब हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं इस न्यूज आर्टिकल की। तो देखो इसमें ये बताया गया है कि इंडिया में जो रिटेल इन्फ्लेशन है ये बढ़ गया है, ठीक है। इस इस महीने का जो रिटेल इन्फ्लेशन है वो 8 महीने के हाई पे है, ठीक है। ये देख रहे हो, ये ग्राफ आपको दिखा रहा है कि किस तरह से ये रिटेल इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, ठीक है। उसके बाद जब कोविड आया था तो उस टाइम पे देखो इतना था, 6.58% था, अभी उससे तो कम है लेकिन हाँ फिर भी बढ़ रहा है। ओके, अब इसमें जो सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ रहा है वो फूड प्राइजेस के ऊपर पड़ रहा है, ठीक है। फूड प्राइजेस बढ़ रहे हैं और फूड प्राइजेस भी जो है, ये देखो, ये जो मेजर इन्फ्लेशन है ना, ये अर्बन साइड पे उतना नहीं है जितना रूरल साइड पे। तो रूरल साइड पे जो इन्फ्लेशन है वो ज़्यादा बढ़ रहा है, ठीक है। और यहाँ पे जो इन्फ्लेशन है अभी आप देखोगे कि 6.07% है, पिछले महीने 6.01% था। आरबीआई ने प्रोजेक्ट किया था कि इस साल का जो रिटेल इन्फ्लेशन होगा वो लगभग 4.5% रहेगा, लेकिन जो ट्रेंड जा रहा है उसको देखते हुए लग नहीं रहा कि 4.5% रहेगा, हो सकता है कि ये बढ़ जाए, ठीक है। अभी जो आरबीआई है वो एक पॉलिसी अपना रही है जिसको हम कहते हैं accommodative policy, accommodative monetary policy. ये अकोमोडेटिव मॉनेटरी पॉलिसी का मतलब क्या होता है, ये एक एक्सपांशनरी पॉलिसी होती है। ओके, एक्सपांशनरी पॉलिसी कैसे होती है कि ये चाहते हैं, इसमें आरबीआई ये करता है कि यहाँ पे मार्केट में ये मनी इंजेक्ट करता है, ठीक है, मनी पंप करने का काम करता है, मनी इंजेक्शन का काम करता है यहाँ पे आरबीआई, ठीक है। अब इससे क्या होगा, अगर आप देखो मनी इंजेक्ट होती है यहाँ पे मार्केट में, अगर मनी इंजेक्ट होती है तो क्या होगा, हर किसी के हाथ में पैसा आएगा, यानी कि लिक्विडिटी जो है हर किसी के हाथ में आ जाएगी। हर किसी के हाथ में पैसा होगा तो हर कोई यहाँ पे डिमांड करेगा, हर किसी को कुछ ना कुछ चाहिए होगा, तो यहाँ पे डिमांड बढ़ेगी, डिमांड बढ़ेगी, हर किसी के हाथ में पैसा है तो यहाँ पे क्या होगा, इन्फ्लेशन भी बढ़ेगा, ठीक है, इन्फ्लेशन भी बढ़ेगा। अब अगर आपको इसका बेसिक समझना है तो मैं थोड़ा सा आपको एक आइडिया दे देती हूँ कि यहाँ पे किस तरह से पूरी साइकिल चलती है। तो देखो यहाँ पे होता क्या है कि जब डिमांड बढ़ी हुई है, ठीक है, डिमांड बढ़ी हुई है और सप्लाई उतना नहीं है, सप्लाई कम है या सप्लाई इक्वल ही है, सप्लाई जितना पहले था उतना ही है, लेकिन डिमांड बढ़ती जा रही है। ऐसे में क्या होगा, मान लो आप एप्पल खरीदने गए, ठीक है, एप्पल खरीदने पहले 100 एप्पल हैं, ठीक है, 100 एप्पल हैं, 100 लोग हैं, एक एक एप्पल सब में बढ़ जाएगा। लेकिन अब एप्पल 100 ही है, ठीक है, एप्पल 100 ही है, लेकिन मांगने वाले एप्पल जिनको चाहिए, जिनके पास पैसा है एप्पल खरीदने का, वो 1000 हो गए, ठीक है। तो अब एप्पल किसको दिया जाए, अब ये डिसाइड करेगा कौन, एप्पल वाला। अब एप्पल वाला क्या करेगा, उसके प्राइसेस बढ़ा देगा। एप्पल के प्राइसेस पहले जो एप्पल के प्राइस, अब मान लो एप्पल का एक एप्पल का प्राइस 2 रुपये हुआ करता था, अब वो उसको 10 रुपये में बेचेगा। तो क्या हुआ, इन्फ्लेशन आया, महंगाई बढ़ गई ना, ठीक है। तो जब डिमांड बढ़ती है तो महंगाई बढ़ती है, इन्फ्लेशन बढ़ता है। और यहाँ पे इस साइकिल में यही हो रहा है, डिमांड बढ़ रही है, ठीक है। अकोमोडेटिव यहाँ पे पॉलिसी लाई ही इसलिए जाती है जब इकोनॉमी एकदम स्टैगनेंट चल रही होती है, डिमांड नहीं क्रिएट हो रही होती है, इकोनॉमी ठप पड़ी होती है, उस टाइम पे हम अकोमोडेटिव पॉलिसी लाते हैं। और अकोमोडेटिव पॉलिसी से क्या होता है कि हम डिमांड क्रिएट करने की कोशिश करते हैं मार्केट में पैसा इंजेक्ट करके, ठीक है। और इस पैसे इंजेक्ट करने के कारण जब हम लॉन्ग टर्म में ये करते हैं ना तो इन्फ्लेशन बढ़ता है। ओके, अच्छा आरबीआई ये करता कैसे, पैसे कैसे इंजेक्ट करेगा, तो ये क्या करेगा, जो पॉलिसी रेट्स हैं, उनको कट करने लग जाएगा। जैसे कि रेपो रेट है और जो हमारा SLR है, ये सब क्या होगा, ये धीरे धीरे कट करने लग जाएगा, जिससे इंटरेस्ट रेट जो है उनको कम करने लग जाएगा। तो यहाँ पे क्या होगा, लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोन लेंगे, लोग ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे अपने हाथ में पैसा रखेंगे, सेविंग कम करेंगे, बैंक में पैसा कम जमा करेंगे, हाथ में ज़्यादा रखेंगे। तो इसके कारण क्या होगा, डिमांड बढ़ेगी, इन्फ्लेशन बढ़ेगा। अब यही हो रही है यहाँ पे अकोमोडेटिव पॉलिसी हम अभी तक लेकर आए हैं। पहले हमको क्या लग रहा था कि कोविड आया हुआ है, इकोनॉमी हमारी ठप पड़ी है, डिमांड नहीं है, सारे जो बिजनेसेस हैं वो ठप पड़े हैं, इसीलिए डिमांड क्रिएट करने के लिए अकोमोडेटिव पॉलिसी लाई गई थी। लेकिन अब कुछ इकोनॉमिस्ट कह रहे हैं कि हमको ये अकोमोडेटिव पॉलिसी को ख़त्म करना चाहिए, बंद करना चाहिए, अब हमको वापस से अब थोड़ा सा खींच के पैसा खींच के रखना चाहिए, मार्केट में ज़्यादा पैसा इंजेक्ट नहीं होने देना चाहिए। लेकिन कुछ इकोनॉमिस्ट मानते हैं कि नहीं, अभी हमारे पास थोड़ा सा स्कोप है, अभी हम इसको और चेक कर सकते हैं कि हमको थोड़ा टाइम और अकोमोडेटिव पॉलिसी को ही फॉलो करना चाहिए। ठीक है, तो ये पूरा आर्टिकल था, I hope आपको समझ में आया होगा पूरे इसके बेसिक से लेके एंड तक कि यहाँ पे टारगेट क्या किया है हमने, किस तरह से इकोनॉमी चलती है, कौन कौन सी टाइप की पॉलिसीज होती हैं, आगे हमको क्या करना चाहिए, अकोमोडेटिव रखनी चाहिए या नहीं रखनी चाहिए, ये सब। ठीक है, आगे बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा आर्टिकल है ₹19,000 करोड़ अफॉरेस्टेशन प्लान लॉन्च्ड। तो यहाँ पे देखो अफॉरेस्टेशन यानी कि फॉरेस्ट्री के लिए 19,000 करोड़ रुपीस का यहाँ पे एक प्लान लॉन्च किया गया है। ठीक है, और ये लॉन्च करने वाली मिनिस्ट्रीज हैं दो। ठीक है, एक तो है एनवायरनमेंट वाली ministry, ministry of environment and climate change वाली जो मिनिस्ट्री है वो, और दूसरी है जल शक्ति मिनिस्ट्री। ठीक है, जल शक्ति मिनिस्ट्री। ये दोनों मिनिस्ट्रीज ने मिलकर एक 19,000 करोड़ रुपीस का प्रोजेक्ट स्टार्ट किया है। और इसमें एम ये है कि जो 13 हमारी मेजर रिवर्स हैं, 13 मेजर रिवर्स के बैंक्स पे हम ये अफॉरेस्टेशन करेंगे। ठीक है, तो ये जो फॉरेस्ट्री इंटरवेंशन है ये एक्सपेक्टेड है कि ये एक बहुत बड़ा फॉरेस्ट कवर हमारे देश में बढ़ाएगा 13 रिवर्स के आसपास। और इसके थ्रू हम क्या कर रहे हैं, हम यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड इक्विवेलेंट जो है, कार्बन डाइऑक्साइड सिंक क्रिएट कर रहे हैं बेसिकली। ठीक है, क्या होता है, जो फॉरेस्ट होते हैं वो क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को स्टोर करके रख लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को एटमॉस्फेयर में रिलीज नहीं होने देते जब तक उनको उन पेड़ों को काटा ना जाए। ठीक है, तो यहाँ पे इतना बड़ा कार्बन डाइऑक्साइड सिंक हम क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं। इससे क्या बहुत सारे फायदे होंगे। देखो यहाँ पे ग्राउंड वाटर भी रिचार्ज हो जाएगा, सेडिमेंटेशन रिड्यूस होगा, यहाँ पे एक बड़ा नॉन टिम्बर और जो फॉरेस्ट प्रोड्यूसर्स हैं वो उसके कारण एम्प्लॉयमेंट्स बढ़ेंगी। और ये जो 13 रिवर्स है ना, उनका भी आप एक बार देख लो कि कौन कौन सी 13 रिवर्स हैं। तो देखो ये है इंडस की सारी ट्रिब्यूटरीज, झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास, सतलुज, इसके साथ साथ यमुना है, ब्रह्मपुत्रा है, लूनी है, नर्मदा है, गोदावरी, कृष्णा, महानदी और कावेरी। ये 13 रिवर्स हैं जिनके आसपास हम ये अफॉरेस्ट्री प्लान जो है उसको लॉन्च कर रहे हैं। ठीक है, और ये फंडिंग किसके द्वारा की गई है, national afforestation eco development board के द्वारा। ठीक है, तो ये याद रखना 19,000 करोड़ का अफॉरेस्ट्री प्लान है और ये 13 मेजर रिवर्स के आसपास बनाया जाएगा। कई सारे फायदे हैं, मेंस में ये आप कोट कर सकते हो अपने आंसर्स में। ठीक है, this is a very good example for mains. Okay, नेक्स्ट हमारा आज का आर्टिकल है मैटरनल मॉर्टेलिटी रेशो। जो मैटरनल मॉर्टेलिटी रेशो है वो डिक्लाइन हो रहा है बाय 10 पॉइंट्स, ये कहा है हमारे रजिस्ट्रार जनरल ने। तो सबसे पहले देखो, रजिस्ट्रार जनरल जो है ये ऑफिस है अंडर मिनिस्ट्री ऑफ होम, ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ होम के अंतर्गत ये ऑफिस है। सेंसस वगैरह की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी इनके ऊपर ही रहती है, जो मेजर सर्वेस कलेक्ट करने हैं उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी इनके पास ही रहती है। ओके, अब मैटरनल मॉर्टेलिटी रेशो जो है MMR, इसको इन्होंने कहा है कि ये 10 पॉइंट से हमारा गिरा है, मतलब कम हुआ है मैटरनल मॉर्टेलिटी रेशो। तो पहले इसकी बात कर लेते हैं, ये मैटरनल मॉर्टेलिटी रेशो होता क्या है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के according maternal death is a death of a woman while pregnant और within 42 days of the termination of pregnancy from any cause related to और aggravated by the pregnancy और इट्स मैनेजमेंट। सो बेसिकली क्या होता है कि जो प्रेग्नेंट वुमेन है उनकी प्रेगनेंसी के दौरान डेथ हो जाए या फिर प्रेगनेंसी खत्म होने के बाद 42 डेज के अंदर अगर उनकी डेथ होती है because of some issues related to pregnancy, तो उसको हम कहते हैं मटर्नल डेथ, ठीक है, मैटरनल डेथ या मैटरनल मॉर्टेलिटी, ठीक है, मैटरनल डेथ या मैटरनल मॉर्टेलिटी। और इसको 1 लाख लाइव बर्थ्स के ऊपर यहाँ पे देखा जाता है। तो इंडिया में 1 लाख लाइव बर्थ जब होते हैं उसके ऊपर कितनी विमेन की डेथ हो रही है because of these reasons, because of the reason related to pregnancy, उसको हम कहते हैं मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट। यानी कि आपने देखा होगा कई सारे गाँव में, कई सारे आपने मूवीज में, सीरियल्स में देखा होगा कि रूरल एरियाज में जहाँ प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप नहीं होता है या फिर अर्ली मैरिजेस हो जाती हैं या फिर कॉम्प्लिकेटेड प्रेगनेंसीज रहती हैं, उसमें जो मदर है उनकी डेथ हो जाती है ड्यूरिंग the pregnancy और ड्यूरिंग डिलीवरिंग the baby और इवन आफ्टर the pregnancies और आफ्टर the reproduction. तो उसको हम यहाँ पे मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट में काउंट करते हैं। तो 1 लाख लाइव बर्थ्स के ऊपर कितनी मदर्स की डेथ हो रही है उसको हम मैटरनिटी मॉर्टेलिटी रेट के फॉर्म में देखते हैं। ओके, तो अब देखो इसमें इसके रिगार्डिंग डाटा ये आया कि अब जो है 10 पॉइंट से कम है हमारा मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट, जो कि एक अच्छी बात है, ठीक है। जैसे अगर हम डाटा देखें तो 2014 से 16 में एक डाटा आया था, 2015 से 17 में एक डाटा आया और अभी 2017 से 18 में एक डाटा आया है, ठीक है। तो 2014 टू 16 वाला डाटा ये बोलता है कि 130 था हमारे देश में MMR उस समय में, 15 टू 16 वाला डाटा बोलता है 122 था, फिर 16 टू 18 में भी एक डाटा आया था, ठीक है, ये बोलता है 103 था, ठीक है, सॉरी 113 था, और अब जो आया है ये बोल रहा है 103 है, ठीक है। तो इस तरह से हमारा जो मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट है वो गिरा है, ठीक है। और ये जो है ये है in accordance with the national health policy. National health policy, ये जो नेशनल हेल्थ पॉलिसी है हमारी बनाई गई थी और इसमें कुछ टारगेट्स हमने डिसाइड किए थे कि हमको किस तरह से MMR, IMR ये सब कैसे कम करना है। तो इसमें हमने MMR के लिए हमारा टारगेट रखा था कि हमको इसको ले जाना है अप टू 100, जो मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट हो वो हमको ले जाना है 100 पर लाख लाइव बर्थ्स, ठीक है। 1 लाख लाइव बर्थ्स पे सिर्फ 100 वुमेन्स की डेथ होनी चाहिए, उससे कम हो सके तो अच्छी बात है, उससे ज़्यादा ना हो, ठीक है। तो यहाँ पे बाय 2020 हमको ये रेट पे पहुंचना था।
अब ये 2017-18 का डाटा अब रिलीज हुआ है, तो हो सकता है कि हम यहाँ तक भी आराम से पहुँच जाएं, क्योंकि 3 साल 2 साल है, ठीक है, 17 to 18 वाला डाटा है। अभी 2020 वाला जब डाटा आएगा तो हो सकता है कि हम ये वाला अचीव कर लें, ये टारगेट जो है। और एक और टारगेट है हमारे लिए जो SDG गोल जो है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, कितने गोल्स हैं टोटल? 17 गोल्स हैं। तो SDG गोल में भी एक टारगेट रखा गया है। ये टारगेट क्या है? ये टारगेट है कि 2030 तक हमको इस मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट को 70 ले जाना है। 70 मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट होना चाहिए पर लाख लाइव बर्ड्स पे, ठीक है। तो 1 लाख लाइव बर्ड्स पे सिर्फ 70 विमेन की डेथ हो, ठीक है, यहाँ हो सके तो उससे भी कम हो। ऑलराइट, तो ये हमारा टारगेट है टिल 2030। अभी हमारे पास कितना है मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट? 103। हमको 2020 तक करना है 100 और 2030 तक करना है 70। ओके, अब इसमें काफ़ी अच्छा परफॉर्म करने वाले स्टेट्स हैं केरला, महाराष्ट्र, तेलंगाना, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और गुजरात। ये वो स्टेट्स हैं जिन्होंने ऑलरेडी ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का जो टारगेट है 70 से नीचे वाला, उसको ऑलरेडी अचीव कर लिया है, ठीक है। अब यहाँ पे मध्य प्रदेश का देख लो 163 है, यूपी का 167 है। तो ये कुछ कुछ आपको थोड़ा सा याद रखना है, एक ट्रेंड आपको याद होना चाहिए कि जो डेवलप्ड स्टेट्स हैं जैसे केरला है, महाराष्ट्र है, गुजरात है, तमिलनाडु है, तेलंगाना है, ये मतलब अच्छे सोशो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स हैं इनके। यहाँ पे मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट जो है वो ऑलरेडी काफ़ी कम है। अब देखो कुछ यहाँ पे गवर्नमेंट ने भी इनिशिएटिव्स लिए हैं। किस तरह के इनिशिएटिव्स यहाँ पे गवर्नमेंट ने लिए हैं? देखो यहाँ पे एक तो जननी सुरक्षा योजना लेकर आई है गवर्नमेंट, ठीक है, उसमें नेशनल हेल्थ मिशन के अंतर्गत यहाँ पे लाई है। इसमें कैश असिस्टेंस दिया जाएगा इंस्टीट्यूशनल डिलीवरीज के टाइम पे। उसके साथ साथ प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान भी है, ठीक है, प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान है। इसमें क्या होगा कि एक फिक्स्ड डे दिया जाएगा, अश्योरेंस दी जाएगी, क्वालिटी एंटीनेटल केयर दी जाएगी फ्री ऑफ कॉस्ट हर 9 तारीख को विमेन को। तो प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान में हर 9 तारीख को यहाँ पे जो भी टेस्ट होती हैं, जो भी कॉम्प्रहेंसिव क्वालिटी एंटीनेटल केयर दी जाती है, वो सब दी जाएगी। उसके अलावा प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना है और इसके साथ साथ लक्ष्य गाइडलाइंस भी हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इंस्टीट्यूशनल डिलीवरीज के लिए, मदर्स की अवेयरनेस के लिए, उनकी केयर के लिए, उनके न्यूट्रिशन के लिए ये सब चीज़ें लाई गई हैं। ऑलराइट, आगे बात करते हैं a closer look at man portable air defence system. तो बेसिकली ये क्या है, आर्टिकल जो है ये बात करता है कि यूक्रेन और रशिया का जो वॉर हो रहा है उसमें यूक्रेन को यूएस ने एक तरह की यहाँ पे मिसाइल वगैरह एक तरह का सिस्टम देने की बात की है जिसका नाम है स्टिंगर मिसाइल, ठीक है, स्टिंगर मिसाइल। ये स्टिंगर मिसाइल जो है ये मैनपैड का ही हिस्सा है, मैनपैड, ठीक है। ये मैनपैड क्या है? Man portable air defence system है ये, ठीक है। यहाँ पे लगभग ये कहा गया है कि 17,000 से ज़्यादा anti tank weapons, Stinger missiles, ये सब यहाँ पे यूएस और नाटो मिलकर यूक्रेन को दे रहा है। तो मैनपैड क्या है इसके बारे में थोड़ा सा जान लो, आ सकता है प्रीलिम्स में, ओके। तो मैनपैड जो है basically short range, light weight और portable surface to air all missile सिस्टम है, ठीक है। तो एक याद रखना शॉर्ट रेंज है, ठीक है, उसके अलावा सरफेस टू एयर मिसाइल है ये, और लाइट वेट है, ठीक है। इसको इंडिविजुअल और छोटे छोटे ग्रुप्स भी इसको यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, इसके द्वारा फायरिंग कर सकते हैं और सामने आने वाले एयरक्राफ्ट या हेलीकॉप्टर को मार के गिरा सकते हैं, ठीक है। अभी जो मैन पैड है ये शोल्डर फायर्ड भी हो सकता है, मतलब एक आदमी भी इसके थ्रू फायरिंग कर सकता है, ठीक है। इसको ग्राउंड व्हीकल के थ्रू भी लगाया जा सकता है, ट्राईपॉड, स्टैंड, हेलीकॉप्टर वगैरह के थ्रू भी इसको आप यूज़ कर सकते हो। कोई बहुत भारी नहीं है, छोटा सा है, ठीक है। और इसके थ्रू आप बड़े बड़े जो एयरक्राफ्ट है उसको मार गिरा सकते हो, ओके। अच्छा, ये जो मैनपैड है इसके लिए ट्रेनिंग भी बहुत कम लगती है और इसको इंडिविजुअल सोल्जर्स भी यूज कर सकते हैं। इसकी मैक्सिमम रेंज है 8 किलोमीटर्स, ठीक है। और यहाँ पे फायर एंड फॉरगेट के प्रिंसिपल पे चलता है। हमारे देश में भी एक यहाँ पे है मिसाइल सिस्टम, एक डिफेंस सिस्टम जो फायर एंड फॉरगेट के प्रिंसिपल पे चलता है। कौन सा है ये आप मुझे बताओगे इन the comment section, ठीक है। ये जो 5 हमारी मिसाइल है ना, कौन कौन सी है? पटना, ठीक है, इसके नाम से आप याद रख सकते हो। पृथ्वी, आग, त्रिशूल, नाग और अग्नि, ठीक है, अग्नि आकाश, ठीक है। ये 5 है। तो यहाँ पे इन में 5 में से एक है जो फायर एंड फॉरगेट प्रिंसिपल पे चलती है। कौन सी है आप मुझे बताओगे in the comment section, okay. अच्छा, तो ये भी फायर एंड फॉरगेट प्रिंसिपल पे चलता है मैनपैड, मतलब इसको आपको गाइड करने की जरूरत नहीं है, इसको आपने बस एक टारगेट सेट कर दिया, उसके बाद ये सीधा जाके टारगेट पे ही हिट करता है, ठीक है। और ये लॉकडाउन रहता है टारगेटेड ऑब्जेक्ट पे, इधर उधर डिविएट नहीं होता है, ठीक है। कोई एक्टिव गाइडेंस इनको नहीं चाहिए। इसके साथ साथ ये इंफ्रारेड सीकर्स का यहाँ पे यूज करता है, इंफ्रारेड के थ्रू यहाँ पे आइडेंटिफाई करता है टारगेट को और उसके ऊपर जाके डायरेक्टली हिट करता है। अब ये मैनपैड कब यूज हुआ है पास्ट में, तो देखो यहाँ पे जब यहाँ पे वियतनाम वॉर हुई थी उसमें रशिया और यूएस ने यूज किया हुआ है पहले भी। उसके बाद 1960s से यहाँ पे ये यूज करते आ रहे हैं। यूएस ने ये मैनपैड अफगानिस्तान में मुजाहिदीन को भी दिया था, रशिया के अगेंस्ट जो सोवियत फोर्सेस थे उसके अगेंस्ट यूज करने के लिए। आज की डेट में India, Pakistan, Germany, UK, Turkey, Israel, इन सभी के पास मैनपैड डिफेंस सिस्टम है, ठीक है। 20 कंट्रीज हैं जो मैन्युफैक्चर करती हैं आज की डेट में मैनपैड को, और कई सारे नॉन स्टेट एक्टर्स के पास भी, यानी कि जो टेररिस्ट ग्रुप्स हैं, जो नॉन स्टेट एक्टर्स हैं, उनके पास भी आज की डेट में ये मैनपैड सिस्टम है। रशिया जो है आज की डेट में सबसे बड़ा मैनपेड का एक्सपोर्टर है, लगभग 10,000 मैनपेड सिस्टम अभी तक ये एक्सपोर्ट कर चुका है, ठीक है। अभी क्या क्या वेरिएंट्स है मैनपेड के, तो देखो यहाँ पे यूएस का जो मैनपेड का वेरिएंट है उसको हम कहते हैं स्टिंगर मिसाइल, ठीक है, स्टिंगर मिसाइल कहते हैं। ये इसकी अच्छी खासी रेंज होती है, 4.8 किलोमीटर इसकी रेंज है, और लो फ्लाइंग एयरक्राफ्ट को ये टारगेट कर सकता है, जो भी 3800 एल्टीट्यूड पे फ्लाई कर रहे हैं उनको, ठीक है। उसके साथ साथ यहाँ पे देखो रशिया के पास भी इस तरह की मैनपेड मिसाइल है जिसका नाम है इग्ला मैनपेड, ठीक है, इग्ला मैनपेड। ये भी इंफ्रारेड टेक्नोलॉजी यूज करती है, लगभग बिल्कुल सिमिलर है यूएस जैसी ही, ठीक है। उसके साथ साथ यहाँ पे इंडिया को भी यहाँ पे हेल्प की थी, यहाँ पे रशिया ने इग्ला मिसाइल दी थी, इग्ला मैनपेड मिसाइल दी थी, जब हमको 1992 में ऑपरेशन त्रिशूल शक्ति में, जब सियाचिन में कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था, ऑपरेशन त्रिशूल शक्ति के अंतर्गत हमको ज़रूरत थी, तो इग्ला मिसाइल जो थी मैनपेड मिसाइल, ये रशिया ने हमको दी थी, ठीक है। उसके साथ साथ ब्रिटेन के पास भी सेम है, स्टार स्ट्रीक नाम से, ठीक है, स्टार स्ट्रीक।
ओके, इस नाम से है इनके पास भी। इसके अलावा स्वीडन के पास भी है ये वाली सेम मिसाइल RBS-70 के नाम से, और चाइना के पास भी है ये वाली मिसाइल FN-6 के नाम से। तो सभी मेजॉरिटी ऑफ the countries जो है, बड़ी बड़ी कंट्रीज, उन सभी के पास ये मैनपेड सिस्टम है। तो स्टिंगर किसका है? स्टिंगर है यूएस का, और रशिया का कौन सा है? इग्ला। ये मेन याद रखना है आपको, ठीक है। इसके साथ देखो यहाँ पे यूक्रेन क्राइसिस में कितना इफेक्टिव हो सकता है। तो देखो यूक्रेन के पास ऐसे सिस्टम है जो लॉन्ग रेंज पे या ज़्यादा एल्टीट्यूड पे उड़ने वाले एयरक्राफ्ट हैं उसको टारगेट करने के लिए तो यूक्रेन के पास अपने अपने सिस्टम है। मैनपेड सिस्टम उनको हेल्प करेगा जो लो एल्टीट्यूड पे फ्लाई कर रहे हैं ना एयरक्राफ्ट, उनके लिए, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरह की यहाँ पे इन एयरक्राफ्ट को ये टारगेट करेगा। लेकिन इससे रिलेटेड कुछ रिस्क भी हैं। पहली रिस्क सबसे बड़ी ये कि जो यूक्रेन को इतने सारे लोग, जो नेटो सारे मेंबर्स यहाँ पे ये मैनपेड सिस्टम सपोर्ट कर रहे हैं या एक्सपोर्ट कर रहे हैं, इसका एक सबसे बड़ा रिस्क ये है कि यहाँ पे यूक्रेन में एक बहुत बड़ा ट्रैफिकिंग मार्केट है, ट्रैफिकिंग मार्केट है। ये जो आर्म्स का ट्रैफिकिंग होती है ना, बहुत ज़्यादा होती है यूक्रेन में, ठीक है। यहाँ पे ग्लोबल आर्म्स ट्रेड जो है उसमें की लिंक बनाता है ये आर्म्स का ट्रैफिकिंग मार्केट जो यूक्रेन से निकलता है, ठीक है। जब से क्रीमिया का एनेक्सेशन हुआ है 2014 में, तो कई बार देखा जा रहा है कि जो वेपन्स हम यूक्रेन को देने के लिए पहुँचाते हैं वो यूक्रेन के हाथ ही नहीं लगते, वो बीच में ही गुम हो जाते हैं। मल्टीपल केसेज में गलत हाथों तक पहुँच जाते हैं, कई बार नॉन स्टेट एक्टर्स तक पहुँच जाते हैं, कई बार सेपरेटिस्ट तक पहुँच जाते हैं, कई बार तो रशिया ही इनको गुल कर जाता है, ठीक है। तो ये भी रिपोर्ट्स आई हैं। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम इंडेक्स आया है, वो बोलता है कि यहाँ पे आर्म्स की ट्रैफिकिंग बहुत ज़्यादा होती है और ये कई बार रशिया, बेलारूस, माल्दोवा और जॉर्जिया जैसे मार्केट्स में चले जाते हैं स्मगलिंग के थ्रू, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो लॉजिस्टिक सेंटर्स जो हैं, ये जो बड़ी बड़ी सिटी है यहाँ की, ओडेसा है, खार्किव है, कीव है, यहाँ से यहाँ पे ये स्मगलिंग होती है। और ये जो मैनपेड सिस्टम है ये इलीगल वेपन ट्रेड का एक पार्ट बन रहा है और धीरे धीरे ये जा रहा है नॉन स्टेट एक्टर्स के पास, ठीक है। और कई जगहों पे ये यहाँ सिविलियंस के ऊपर भी यूज़ हो रहा है, ठीक है। जैसे कि जो अभी सीरिया, लीबिया, अफगानिस्तान में ये सब कॉन्फ्लिक्ट्स चल रहे थे, उसमें सिविलियंस के ऊपर भी ये यूज़ हुआ है, ठीक है। तो ये भी कुछ कंसर्न है। तो अगर हमको यहाँ पे यूक्रेन की मदद करनी है तो इन नेटो मेंबर्स को, इन जैसे यूएस वगैरह जो है, इनको इस चीज़ का भी ध्यान देना चाहिए कि जिसको ये पहुँचाने के लिए दे रहे हैं मैनपैड, उन्हीं के हाथ में जाए, गलत स्मगलिंग या सिविलियंस के ऊपर इनका यूज़ ना हो, ठीक है। तो ये MANPAD system was important for prelims. Now editorial, editorial हमारा इंपॉर्टेंट है फॉर मेंस। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, एक मेंस का क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इन the backdrop of, मैं लिख ही देती हूँ, in the backdrop of Russia Ukraine conflict, do you think, या do you think the world order is being fragmented, ठीक है, तो यहाँ पे क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि क्या आपको लगता है कि रशिया यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट जो हो रहा है उसके बैकड्रॉप में आपको क्या लगता है कि वर्ल्ड ऑर्डर भी फ्रेगमेंट हो रहा है, इवेल्युएट या फिर इलेबरेट, इस तरह से आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है, इस तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इसके लिए आपको कई सारे फॉर्डर पॉइंट्स यहाँ पे इस क्वेश्चन के थ्रू मिल सकते हैं, इस एडिटोरियल के थ्रू मिल सकते हैं। तो देखो यहाँ पे ये एडिटोरियल जो है वो ये कहता है कि अभी जो रशिया यूक्रेन वॉर चल रहा है लगभग इसको 3 हफ्ते हो चुके हैं, 20-21 दिन हो चुके हैं। ठीक है, और यहाँ पे कई सारा जो इंडिया का यहाँ पे अपना स्टैंड है, इंडिया का स्टैंड ये है कि हम यहाँ पे रशिया को सीधे क्रिटिसाइज नहीं कर सकते, हम यहाँ पे एब्सटेन करते आ रहे हैं। ठीक है, हमको क्वाड को भी यहाँ पे, क्वाड जो पार्टनर्स हैं हमारे उनको भी हमको यहाँ पे बैलेंस करके चलना है। तो रशिया के अपने इंटरेस्ट हैं, इकोनॉमी अलग अलग तरीके से यहाँ पे इम्पैक्ट हो रही है, सैंक्शंस लगाए जा रहे हैं, यूएस सैंक्शंस लगा रहे हैं, ये सब चीज़ें तो हो रही है अपने साइड पे। लेकिन इसके जियो पॉलिटिकल कंसर्न्स क्या होने वाले हैं, जो रशिया यूक्रेन वॉर हो रहा है उसके जियो पॉलिटिकल कंसर्न्स ये होने वाले हैं कि यहाँ पे जो वर्ल्ड ऑर्डर है वो पूरी तरह से डिसरप्ट होने वाला है, फ्रेगमेंटेड होने वाला है। ठीक है, ऐसा क्यों होने वाला है? तो देखो यहाँ पे जो यूक्रेन क्राइसिस है इसका ग्लोबल वर्ल्ड ऑर्डर पे ये सबसे बड़ा इम्पैक्ट पड़ेगा कि इंटरनेशनल कोऑपरेशन के टर्म्स में, सिक्योरिटी के टर्म्स में, military use, economic order, cultural ties, इन सभी टर्म्स में यहाँ पे हो सकता है कि वर्ल्ड ऑर्डर हमारा डिस्टर्ब हो जाए। ठीक है, अब इंटरनेशनल कोऑपरेशन की जब हम बात करते हैं तो देखो यहाँ पे फिर से जो पूरा वर्ल्ड है ये दो पार्ट्स में बट गया है, एक है जो रशिया की साइड है, एक है जो रशिया की साइड नहीं है। ठीक है, और जो कुछ लोग हैं जो एब्सटेन कर रहे हैं एक्चुअल में वो रशिया की ही साइड है। ठीक है, देखा जाए तो वो रशिया की ही साइड है। तो यहाँ पे दो ग्रुप्स में फिर से बट गया है पूरा वर्ल्ड, बायपोलर वापस से हम हो रहे हैं। तो इंटरनेशनल कोऑपरेशन डिक्रीज होता जा रहा है। उसके अलावा सिक्योरिटी के कंसर्न है, सिक्योरिटी के कंसर्न इस तरह से हैं कि यहाँ पे देखो एक तो रशिया यूक्रेन वॉर तो चल ही रहा है, इसके साथ साथ यहाँ पे माइग्रेंट इशू भी बढ़ सकता है, रिफ्यूजी क्राइसिस भी बढ़ सकता है। उसके साथ साथ रशिया ने कई बार बोला है कि हम न्यूक्लियर अटैक भी कर सकते हैं भैया, तो तुम समझ के रहो। उसके अलावा केमिकल वेपन्स, बायोलॉजिकल वेपन्स भी वापस से न्यूज़ में आ रहे हैं। ठीक है, तो ये भी एक इशू है सिक्योरिटी से रिलेटेड। फिर यहाँ पे मिलिट्री से भी रिलेटेड, मिलिट्री यूज जो है उससे रिलेटेड भी यहाँ पे कई सारे इशूज हैं, जैसे नेटो, और अगर नेटो की साइड से और रशिया की साइड से इन दोनों के बीच में वॉर हो जाता है तो बहुत बड़ा मिलिट्री कंसर्न हो सकता है, सिक्योरिटी कंसर्न हो सकता है। इकोनॉमी हमारी यहाँ पे इफेक्ट हो रही है, आप सभी ने देखा प्राइजेस किस तरह से बढ़ रहे हैं ऑयल के, ठीक है, किस तरह से रशिया के ऊपर सैंक्शंस लग रहे हैं, किस तरह से यूएस सैंक्शंस लगा रहा है सब कंट्रीज के ऊपर जो रशिया का साथ दे रही हैं। ठीक है, उसके अलावा कल्चरल टाइज भी हमारे डिस्ट्रॉय हो रहे हैं। ठीक है, जैसे कि जो रशिया की कंपनीज थी वो बाकी कंट्रीज में बैन हो रही है, जो बाकी देशों की कंपनीज थी वो रशिया में बैन हो रही हैं। उसी के साथ साथ मूवीज बैन हो रही है, रशिया के प्लेयर्स को, रशिया के जो एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री से रिलेटेड लोग हैं उनको बैन किया जा रहा है। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें सभी तरह से यहाँ पे टाइज जो है डिस्टर्ब हो रहे हैं।
अब ये जैसे हम बात कर रहे हैं वर्ल्ड ऑर्डर की, तो इसमें सबसे बड़ा कंसर्न तो ये है कि यूएन की जो महत्व है, यूएन की जो इफेक्टिवनेस है, उसके ऊपर ही क्वेश्चन मार्क खड़ा हो गया है। जैसे यूएनएससी में कई सारे रेजोल्यूशंस पास करने की कोशिश की गई अगेंस्ट रशिया, नहीं हो पाए। क्यों? क्योंकि P5 countries का यहाँ पे राज चलता है, 5 परमानेंट मेंबर्स हैं, उसमें से एक ना एक ने वीटो कर दिया तो बात खत्म। तो चाइना है, रशिया है, ये वीटो कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे यूएनएससी की अभी जो स्ट्रक्चरिंग है ना, उसके ऊपर रेलेवेंस के ऊपर खतरा मंडरा रहा है, इसकी फंक्शनिंग के ऊपर खतरा मंडरा रहा है, है ना। उसके बाद यहाँ पे मिसाइल सिस्टम डायरेक्ट, अब तो देखो अब कुछ भी छुपा नहीं हुआ है। कोल्ड वॉर में कम से कम छुपा छुपा के सब हो रहा था, अब तो सब कुछ डायरेक्ट हो रहा है, डायरेक्ट मिसाइल स्ट्राइक्स हो रही हैं, डायरेक्ट बॉम्ब्स गिराए जा रहे हैं सिविलियंस के ऊपर, मिलिट्री के ऊपर, ये सब कुछ हो रहा है। तो यूएन का जो चार्टर था, जो प्रियम्बल है यूएन का, वही कोई रेलेवेंट नहीं है अभी, ठीक है। जैसे प्रियम्बल यूएन का बोलता है कि यहाँ पे हमने यूएन बनाया है सो that हम आने वाली जनरेशन्स को वॉर से बचा सकें, हम पीस इस्टेब्लिश कर सकें, सब लोग साथ में रहें उसके लिए। लेकिन ये सीधा सीधा वायलेट हो रहा है because of this Russia Ukraine war. United Nation General Assembly का भी कोई महत्व नहीं रहा है, ठीक है। रिजोल्यूशन पास होते हैं लेकिन उनका कोई इम्पैक्ट नहीं रहता, ठीक है। यूएस की जो हेजिमनी थी वो भी यहाँ पे क्वेश्चन में आ गई है, ठीक है। जो P5 member countries थी, जो इनका स्ट्रक्चरिंग है यूएन की कि सिर्फ 5 मेंबर कंट्रीज के पास इतनी पावर्स दी गई हैं, वो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क क्रिएट करती हैं कि क्या ये रेलेवेंट है, क्या इनका कोई यूज़ भी है। इंडिया काफ़ी टाइम से बोलता आ रहा है कि इस परमानेंट मेंबरशिप को हमको एक्सपांड करना चाहिए, ठीक है, सो that थोड़ा सा इसकी स्ट्रक्चरिंग में हमको चेंज करना चाहिए, सो that ये डेमोक्रेटिकली डिसीजंस ले पाए, लेकिन ऐसा हो नहीं पा रहा because of this P5 membership. साथ में वेपन्स का भी सर्ज होता जा रहा है, वेपन्स बढ़ते जा रहे हैं, ठीक है। यूक्रेन में वेपन्स बढ़ते जा रहे हैं और यूक्रेन को यूज़ कर रहा है वेस्ट अपने फ़ायदे के लिए, रशिया अपने हिसाब से यूक्रेन को मोल्ड कर रहा है, तो बेचारा फंस यूक्रेन गया है, ठीक है। उसके अलावा देखो यहाँ पे न्यूक्लियर सेफ गार्ड्स की भी बात की गई है। जैसे रशिया बार बार बोल रहा है कि हो सकता है हम आपके ऊपर न्यूक्लियर बॉम्ब गिरा दें, हमारे पास तो है भैया, ठीक है। तो वो तो बिल्कुल चूक भी नहीं रहा, धमकियाँ भी दे रहा है और काम कर भी रहा है। जैसे चेरनोबाइल जो है यूक्रेन में एक सिटी है जिसके ऊपर एक बहुत बड़ा सा न्यूक्लियर डिजास्टर हो चुका है, उसके ऊपर इन्होंने अक्वायर कर लिया। एक न्यूक्लियर पावर प्लांट है यूरोप का सबसे बड़ा, जिसका नाम है ज़ेपोर्जिया, इसके ऊपर इन्होंने अक्वायर कर लिया, शेल्स वगैरह गिरा दी इसके आसपास की बिल्डिंग्स पे, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ा खतरा मंडरा रहा है न्यूक्लियर वॉर का भी हमारे ऊपर, ओके। उसके साथ साथ यहाँ पे देखो न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन की यहाँ पे बात हो रही है, नॉन प्रोलिफरेशन की, कि कुछ कंट्रीज ने यहाँ पे क्या किया कि यूएस और रशिया पे भरोसा करके, जैसे यूक्रेन भी था उसमें से, यूक्रेन था, लिबिया था, इन्होंने क्या बोला कि हम अपने न्यूक्लियर वेपन्स को गिव अप करते हैं इस भरोसे पे कि यूएस और रशिया हमारी रक्षा करेंगे, हम पे कभी भी अटैक नहीं करेंगे। अब देखो यूएस और रशिया ने यहाँ पे यूक्रेन की बैंड बजा के रख दी है, ठीक है। इन्होंने बेचारों ने अपना न्यूक्लियर वेपन्स छोड़ दिए और इन्होंने मांगा था सिक्योरिटी, न्यूक्लियर वेपन्स भी ले लिए इनसे और सिक्योरिटी भी नहीं दी इनको। अब इन्हीं के अपोजिट में खड़ा है नॉर्थ कोरिया, ठीक है, ईरान। तो इन्होंने बोला भैया तुम जो करना है करो, हम तो अपने न्यूक्लियर वेपन्स नहीं देंगे, ठीक है।
हम अपने न्यूक्लियर वेपन्स नहीं देंगे। और अब इनको सराखों पे बिठा के रखा है पूरे वर्ल्ड ने, ठीक है, नॉर्थ कोरिया और ईरान को, क्योंकि डरते हैं, सभी डरते हैं, ठीक है। जैसे भले ही ईरान के अगेंस्ट यहाँ पे जो न्यूक्लियर डील थी उसको वापस ले लिया, लेकिन ईरान ने बोला ठीक है वापस ले लो भले, हम तो यहाँ पे फिर से अपने न्यूक्लियर वेपन डेवलप करेंगे। अब ईरान वापस से ईरान को वापस लेने की कोशिश कर रहा है, यूएस, जर्मनी, फ्रांस, सब लोग वापस लेने की कोशिश कर रहे हैं न्यूक्लियर वॉर डील में, वेपन डील में, ठीक है, डील में। नॉर्थ कोरिया से सब घबराते हैं क्योंकि इनके पास न्यूक्लियर वेपन है। तो जो लोग यहाँ पे नॉन प्रोलिफरेशन का साथ नहीं दे रहे हैं, जो लोग यहाँ पे पीस का साथ नहीं दे रहे हैं, उनका यहाँ पे वर्ल्ड ऑर्डर में सिक्का चल रहा है। लेकिन जो लोग बेचारे अपने न्यूक्लियर वेपन्स को गिव अप कर रहे थे for the world order, for the peace of the world, उनका यहाँ पे उनके ऊपर ही खतरा मंडरा रहा है। ओके, तो ये पूरा इशू यहाँ पे है, ठीक है। उसके साथ साथ यहाँ पे देखो ग्लोबल वॉर चल रही है टेररिज्म को लेकर भी। यहाँ पे जो प्रो रशियन आर्म्ड मिलिशिया है वो डोनबास रीजन में पूरा डिस्ट्रप्शन क्रिएट कर रहे हैं। जो सेपरेटिस्ट हैं वो यहाँ पे टेररिस्ट एक्टिविटीज में इन्वॉल्व हो रहे हैं, ठीक है। जो डोनबास रीजन के सेपरेटिस्ट थे वो अपनी मनमानी कर रहे हैं यहाँ पे, तो अलग तालिबान टाइप का सिस्टम चल रहा है यहाँ पे डोनबास वाले रीजन में, ठीक है। आगे बात करते हैं तो इकोनॉमिक एक्शंस भी इनके अगेंस्ट कई सारे लिए गए हैं, जैसे कि यूएस ने सैंक्शंस लगाने की बात की है। अब देखो यूएस जो सैंक्शंस लगा रहा है, यूके जो सैंक्शंस लगा रहा है, उसका भुगतान तो इनको भी करना है और पूरे वर्ल्ड को करना है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एक चीज़ ये है कि इंडिया के कई सारे इंटरेस्ट फंसे हुए हैं, वैसे कई सारी कंट्रीज के इंटरेस्ट फंसे हुए हैं इनके पास, ठीक है, क्योंकि रशिया एक बहुत बड़ा मार्केट भी है और बहुत बड़ा सप्लायर भी है इकोनॉमिकली, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या किया है, रशिया की जो एनर्जी एजेंसीज हैं, जो बड़े बैंक्स हैं, उनको यहाँ पे उनके ऊपर सैंक्शंस नहीं लगाए गए हैं, क्योंकि सब लोग जानते हैं कि रशिया को आप मार्केट से, इकोनॉमी से अलग नहीं कर सकते, ठीक है। सबकी इकोनॉमी इनके ऊपर कहीं ना कहीं से डिपेंड करती है। जैसे स्विफ्ट सिस्टम जो था बैंकिंग का, उसमें से यहाँ पे रशिया के बैंक्स को हटा दिया गया, लेकिन सारे बैंक्स को नहीं हटाया, कुछ बैंक्स बचे हैं अभी भी। तो इंडिया जैसे एक इंडिया को यहाँ पे जैसे S-400 की डील करनी है, ठीक है, तो इंडिया क्या करने वाला है, इंडिया यहाँ पे रुपी रूबल यहाँ पे डील करा है, ठीक है। मतलब हम डॉलर्स में डील करेंगे ही नहीं, रुपी और रूबल में डील करेंगे, तो हमारे ऊपर भी काटसा एक्ट नहीं लगेगा। अब ये काटसा क्या है, तो यूएस क्या करता है, यूएस ने बोला कि हम रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगा रहे हैं और रशिया से जो भी दूसरी कंट्री ट्रेड लगेगी और करेगी उसके ऊपर भी हम सैंक्शंस लगा सकते हैं अंडर काटसा। तो अब हम किसी से दुश्मनी मोलना नहीं चाहते, यूएस से भी नहीं, रशिया से भी नहीं। तो हमने एक बीच का रास्ता निकाला कि चलो ठीक है, हम डॉलर में ट्रेड करेंगे ही नहीं रशिया के साथ, ठीक है, तो तब तो यूएस को कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम रशिया के साथ रुपी में ट्रेड करेंगे, ठीक है, ये चीज़ यहाँ पे बोली गई है। दूसरा, हम उन बैंकों के साथ यहाँ पे ट्रेड करने वाले हैं जो स्विफ्ट सिस्टम से बाहर नहीं निकाले गए हैं, ठीक है, ये सब है। अब देखो रशिया के ऊपर एक और ये रशिया के ऊपर और बाकी सारे वर्ल्ड के ऊपर भी ये प्रेशर बन रहा है कि सारी जो कंपनी है जैसे मैकडोनल्ड है, कोका कोला, पेप्सी है, उनको रशिया से बाहर निकलने के लिए प्रेशर बन रहा है। रशिया की जो कंपनीज बाहर हैं उनको वहां से बाहर निकलने के लिए प्रेशर बन रहा है। तो ये ट्रेड जो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन हमने बनाई कि हम यहाँ पे फ्री ट्रेड करेंगे, उसके अगेंस्ट भी जा रहा है, ठीक है। उसके साथ में कल्चर का भी आइसोलेशन हो रहा है। देखो यहाँ पे रशिया को आइसोलेट करने की बात इसलिए भी चल रही है क्योंकि यूएस नहीं चाहता कि इसकी हेजेमनी को कहीं से कहीं तक कोई भी कंपटीशन दे सके, ठीक है। अब इसके लिए यहाँ पे कल्चर को भी आइसोलेट किया जा रहा है। कैसे? यहाँ पे देखो जैसे न्यूयॉर्क में कई सारे जो रशिया के यहाँ पे बहुत सारे जो एंटरटेनर्स थे, जैसे कि ओपेरा सिंगर्स हैं, कई सारे दूसरे सिंगर्स हैं, आर्ट एंड म्यूजिक से रिलेटेड लोग हैं, उन सबको यहाँ पे बैन किया जा रहा है। मीडिया को बैन किया जा रहा है रशिया की, ठीक है। रशिया में जो न्यूयॉर्क वाली जो मीडिया थी उसको बैन किया जा रहा है, ठीक है। तो एक तरह से सब जगह प्रोटेक्शनिज्म भी चल रहा है, ठीक है। तो ये जो इवेंट्स हैं जो पूरे 2 वीक से चल रहे हैं, 2 हफ्तों से चल रहे हैं, इन्होंने पूरे के पूरे वर्ल्ड ऑर्डर को रिवर्स करके रख दिया। 1945 में हमारा क्या बना था? यहाँ पे बना था यूएन। 1990 में बना था हमारा वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। ये दोनों जो हैं इनका जो एम था, जैसे यूएन का एम था कि हम यहाँ पे पीस इस्टेब्लिश करेंगे, अब कोई वॉर नहीं होगी बड़ी, अब हम यहाँ पे सिविलियंस को वॉर का भुगतान करने नहीं देंगे। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन ने बोला था फ्री ट्रेड को हम यहाँ पे लेकर आएंगे, कोई भी यहाँ पे प्रोटेक्शनिज्म नहीं चलेगा। ये सब का सब उलट के रख दिया है रशिया यूक्रेन वॉर ने, और जो भी इसके साथ में वॉर्स हुई हैं आसपास की, जैसे तालिबान वाली हो गई, यूएस ने जो भी जहाँ जहाँ पे भी लीबिया, सीरिया, यहाँ पे जो जो वॉर्स हुई हैं उन सबको लेकर, ठीक है। अब इंडिया भी जो है, इंडिया बोल रहा है कि हम एब्सटेन कर रहे हैं, लेकिन कब तक एब्सटेन कर पाएगा इंडिया? शॉर्ट टर्म के लिए तो चलो ठीक है, चल जाएगा ये काम, लेकिन इंडिया को आगे जाके लॉन्ग टर्म में कहीं ना कहीं किसी ना किसी का साथ तो देना ही पड़ेगा, जिसके लिए इंडिया को भी अब रेडी रहना पड़ेगा। और जो ग्लोबल ऑर्डर चेंज हो रहा है उसको ध्यान में रखते हुए ही इंडिया को एक साइड लेनी चाहिए। ओके, तो ये था पूरा आर्टिकल। इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट आप नोट डाउन कर सकते हो अपने जो भी ई नोट्स बनाते हो जिसमें भी, ठीक है। अब बात करते हैं हम अगले जो हमने कल क्वेश्चंस पूछे थे उसकी। तो देखो पॉलिटी से रिलेटेड क्वेश्चन थे। पहला क्वेश्चन था, we adopted parliamentary democracy based on British model, but how does our model differ from that model. तो हमने जो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी इस्टेब्लिश करी है उसको हम ब्रिटिश मॉडल से लेते हैं, लेकिन क्या डिफरेंस है ब्रिटिश मॉडल में और इंडियन मॉडल में? तो पहला है, as regards legislation British parliament is supreme और sovereign, but in India the power of parliament to legislate is limited. ये सही स्टेटमेंट है। देखो ब्रिटेन में क्या होता है, ब्रिटेन में ये माना जाता है कि पार्लियामेंट जो है वो एकदम विजडम से, एकदम बहुत ही सही तरीके से सिटीजन्स के फेवर में ही लॉज बनाएगी, तो उनकी जो लेजिस्लेशन है उनको आप ज़्यादा क्वेश्चन नहीं कर सकते जुडिशरी में, ठीक है। लेकिन हमारे जो भी लॉज बनते हैं, जैसे हमारे यहाँ पे कोई भी लॉ बना उसको आप जुडिशरी में जाके चैलेंज कर सकते हो। हमारे देश में एक डॉक्ट्रिन है जिसका नाम है बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन, ठीक है, जो कब से आई है, केशवानंद भारती केस जो आया था, जजमेंट जो आई थी 1973 में, ये केशवानंद भारती जजमेंट से ये बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन इवॉल्व हुई। और ये कहा गया कि आपको लेजिस्लेशन को, पार्लियामेंट को ये कहा गया कि आपको जो लॉ बनाना है बनाइए, लेकिन इस बेसिक स्ट्रक्चर को अल्टर नहीं करता हुआ होना चाहिए वो लॉ। तो यहाँ पे क्या किया आपने, पार्लियामेंट की पावर्स को लिमिट कर दिया, ठीक है। और दूसरी चीज़, आप पार्लियामेंट की पावर्स को इस तरह से भी लिमिट करते हो कि आप अगर ये कोई लॉ बनाते हैं, अगर ये फंडामेंटल राइट्स को वायलेट करता है, बेसिक स्ट्रक्चर को वायलेट करता है, तो आप यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के पास जा सकते हो कि भैया ये लॉ जो है कॉन्स्टिट्यूशनल नहीं है। तो यहाँ पे पार्लियामेंट की पावर्स कैसी हैं, लिमिटेड है। लेकिन ब्रिटेन में ऐसा नहीं है, ब्रिटेन में पार्लियामेंट सॉवरेन है, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट सही है।
दूसरा स्टेटमेंट बोलता है in India matters related to the constitutionality of the amendment of an act are referred to constitutional bench of the Supreme Court. तो देखो यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का मतलब होता है 5 जजेस की बेंच होनी चाहिए, सुप्रीम कोर्ट की 5 जजेस की बेंच होनी चाहिए। तो ये स्टेटमेंट देखो थोड़ा सा ये कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट है, कुछ आंसर कीज में इसका आंसर दिया है कि ये सही है, कुछ में दिया है गलत है। अब मैं आपको समझाती हूँ ऐसा क्यों हो रहा है। यहाँ पे हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है कि हमारा जब भी कोई अमेंडमेंट को लेकर कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी के ऊपर क्वेश्चन क्रिएट होगा कि जो अमेंडमेंट हुआ है ये सही है या गलत है, इसको आप रेफर कर सकते हो 5 जजेस की बेंच से। तो can be referred to लिखा है, ठीक है, can be referred to the constitutional bench लिखा है। तो यहाँ पे can be referred है मतलब कि आप इस तक जा सकते हो, यहाँ पे मैंडेटरी नहीं है। तो यहाँ पे भी देखो कहीं ऐसा नहीं लिखा है कि यहाँ पे सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के पास ही जाना चाहिए, ये लिखा है कि they are referred to constitutional bench. तो मेरे हिसाब से तो ये सही होना चाहिए, लेकिन आपको मेन मुद्दा समझ में आना चाहिए कि ये लिखा है can be referred to the constitutional bench. Okay, तो इसका आंसर होगा बोथ 1 and 2। और दूसरा स्टेटमेंट है Rajya Sabha has equal powers with Lok Sabha. तो राज्यसभा के पास लोकसभा जितनी ही पावर्स किसमें है, तो वो है इन अमेंडिंग the constitution. देखो ऑल इंडिया सर्विसेज को लेकर राज्यसभा के पास एक अपर हैंड है, राज्यसभा इसको डिसीजन लेती है, और बाकी जो दोनों है गवर्नमेंट को रिमूव करना है या कट मोशन लाना है, इसके ऊपर लोकसभा का अपर हैंड है। तो दोनों के पास इक्वल पावर सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने को लेकर है, ठीक है, समझ गए। तो इसका आंसर होगा बी। तो सी और बी इसका आंसर है। सो आज के लिए हमारे पास इतना ही था। That was all for today. Thank you for watching. Lecture अच्छा लगा हो तो लाइक करना, कमेंट जरूर करना जो दो क्वेश्चन मैंने पूछे हैं, और इसको शेयर जरूर करना। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी सब्सक्राइब भी कर लेना। ओके, तो that was all. Thank you for watching. Have a very good day.